इस साल करीब 17-18 जनवरी के आसपास खबरें आने लगी कि भारत दुनिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला देश बन गया है, यानी हमने चाइना को भी पीछे छोड़ दिया है और अब हमारी जनसंख्या 142 करोड़ से भी ज्यादा हो गई है। तो हमने यह जानने की कोशिश की कि यह आंकड़ा आया कहाँ से। वर्ल्ड पॉपुलेशन रिव्यू नाम की एक निजी संस्था दुनिया भर के देशों की आबादी के आंकड़े रखती है। टोटल फर्टिलिटी रेट यानी जनन दर, मतलब प्रति महिला को औसतन कितने बच्चे होते हैं, मृत्यु दर मतलब लोगों के मरने का दर क्या है, सरकारी दफ्तरों में जो आंकड़े मिलते हैं वो, और कुछ सर्वेक्षणों के आधार पर यह संस्था दुनिया भर के देशों के जनसंख्याओं के आंकड़े अपडेट करती रहती है। 18 जनवरी 2023 को जो खबरें आई कि भारत की आबादी दुनिया में सबसे ज्यादा हो गई है, वो इसी वर्ल्ड पॉपुलेशन रिव्यू के अनुमान से आई थी। ये एक अनुमान है, ये कोई जनगणना यानी सेंसस का नतीजा नहीं है। वैसे देखा जाए तो भारत में जनगणना का लंबा इतिहास रहा है। सरकार की अपनी website census India dot gov dot in के अनुसार ईसा पूर्व 800 से 600 के काल में यानी कि वैदिक काल में ऋग्वेद में आबादी के आंकड़ों का संकलन किया हुआ मिलता है। इतना ही नहीं, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में करों की योजना बनाने के उद्देश्य से मतलब टैक्स प्लानिंग के लिए जनगणना का महत्व बताया गया है। अकबर के काल में भी एन ए अकबरी नाम के डॉक्यूमेंट में जनसंख्या के आंकड़ों का संदर्भ आता है। आधुनिक काल की बात करें तो 1881 में संपूर्ण भारत की जनगणना पहली बार की गई। इसके बाद हर 10 साल में एक बार भारत की जनगणना हो रही थी। 1941 में दूसरा महायुद्ध हुआ, 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ। इन जैसे कालों में इस प्रक्रिया में कई बाधाएं आईं, परंतु जनगणना में कभी देरी नहीं हुई, जनगणना होती रही। यह परंपरा 1881 से 2011 तक मतलब 130 वर्ष बिना किसी खंड के चली। 2021 में covid-19 की महामारी की वजह से जनगणना को स्थगित किया गया। 2021 में जनगणना के लिए साढ़े तीन हजार करोड़ से भी ज्यादा रकम आवंटित की गई थी। 2023 में भारत की अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण ने देश का अमृतकाल बजट पेश किया। इस बजट में जनगणना की रकम घटाकर करीब डेढ़ हजार करोड़ रुपए कर दी गई है, लेकिन अब भी जनगणना कब होगी इसमें संदेह है। डिजिटल जनगणना की बातें हो रही है, लेकिन फिर भी इसमें पारंपरिक तरीकों का इस्तेमाल भी होता है। इसमें कुछ व्यक्तियों को विशेष ट्रेनिंग दिया जाता है और वे घर-घर जाकर लोगों से जनगणना के प्रश्न पूछते हैं। ऐसे व्यक्तियों को एन्यूमरेटर कहा जाता है। ये एन्यूमरेटर जूनियर टीचर या सरकारी कर्मचारी ही होते हैं। जैसे चुनाव के समय सरकारी कर्मचारियों को चुनाव के काम का अतिरिक्त भार दिया जाता है, वैसे ही यहाँ पर भी होता है। इन एन्यूमरेटरों को विशिष्ट एरिया दिया जाता है, जिसमें जाकर उन्हें जनगणना का डेटा कलेक्ट करना होता है। ये एरिया गांव, इलेक्ट्रल वार्ड या प्रभाग आदि के सीमाओं से नियुक्त किया जाता है।
भारत जैसे बड़े देश में गाँव, जिला, वार्ड, प्रभाग, इनकी सीमाएँ कालानुरूप बदलती रहती है। ऐसे में जनगणना का काम नहीं किया जा सकता, क्योंकि एन्यूमरेटर अगर एक दूसरे के एरिया में जाएँ तो डबल काउंटिंग हो सकती है या फिर कोई एरिया छूट भी सकता है। इसीलिए जनगणना के लिए इन सीमाओं का बदल रोकना पड़ता है ताकि ठीक से डेटा लिया जा सके। जनगणना की शुरुआत से तीन महीने पहले इन सीमाओं को फ्रीज किया जाता है। अंग्रेजी में इसे फ्रीजिंग ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्रीज कहते हैं। 2020 में महामारी के कारण जनगणना स्थगित करने के बाद इस फ्रीजिंग की तारीख सात बार बदली गई है। अभी इसकी तारीख 30 जून तय की गई है। मतलब कम से कम सितंबर 2023 तक तो जनगणना शुरू हो ही नहीं सकती। सरकारी वेबसाइट पर इस वीडियो के रिकॉर्डिंग के समय तक सेंसस 2021 के बारे में कुछ नहीं मिला, खाली एक ब्लैंक पेज। covid-19 पैंडेमिक सिर्फ भारत में ही नहीं हुआ, पूरे दुनिया में हुआ। तो हमने यह जानने की कोशिश की कि क्या अन्य देशों ने भी अपनी जनगणनाएँ स्थगित की है। करीब 80 देशों में कोविड-19 पैंडेमिक की वजह से जनगणना प्रभावित हुई थी। कुछ देशों ने कुछ महीनों के लिए स्थगित किया, अन्य देशों ने एक आध साल के लिए स्थगित किया और कुछ अन्य देशों ने अपनी जनगणना की पद्धति में बदलाव किया। लेकिन भारत ने जितना लंबा इंतजार किया है उतना शायद ही किसी देश ने किया होगा। अब तो कोविड के बाद चुनाव हो रहे हैं, नेताओं की रैलियाँ हो रही है, धार्मिक त्योहार हो रहे हैं, प्राणियों का उत्पीड़न भी मजे से हो रहा है। इतना ही नहीं, बाघों की जनगणना भी हो रही है। लेकिन 140 करोड़ मनुष्य इससे वंचित है। ऐसा क्यों? इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं? इसका कई लोग अनुमान लगा रहे हैं। जनगणना के साथ ही देश में कितने लोग रहते हैं उसकी जानकारी इकट्ठा करने के लिए नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर यानी NPR का संकलन भी किया जाता है। NPR में सभी वे व्यक्ति जो पिछले छह महीनों से भारत में रह रहे हैं या अगले छह महीनों तक भारत में रहने वाले हैं, ऐसे लोगों का डेटा लिया जाता है। मतलब अगर आप भारतीय नागरिक नहीं भी हो तब भी आपका डेटा इसमें लिया जाएगा। अब NPR से आपने ये जान लिया कि देश में कौन-कौन रह रहा है। उसके बाद आपको ये भी पता करना होगा कि उसमें से कौन-कौन देश का नागरिक है, कौन बाहर के देशों से आया है और उनमें से कौन-कौन अवैध रूप से देश में रह रहा है। इसके लिए NRC यानी नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स होता है। NRC में केवल भारतीय नागरिकों का डेटा लिया जाता है। NRC का प्रयोग असम में किया गया था और सरकार का यह प्रयास रहा है कि इसे संपूर्ण भारत के लिए लागू किया जाए। इसके लिए भारतीय नागरिक होना आवश्यक है। अब NPR से NRC बनेगा कि नहीं, इसमें संदेह है। हम कानून के विशेषज्ञ तो नहीं है, लेकिन एक साधारण गूगल सर्च से ये बात सामने आती है। लेकिन फिर संदेह का कारण ये है कि राज्यसभा में जुलाई 2022 में केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय ने एक प्रश्न को उत्तर दिया था।
उसके अनुसार जनगणना में जमा होने वाले डेटा का उपयोग NRC के लिए नहीं किया जाएगा। फिर भी कईयों को ऐसा लगता है कि जनगणना में जो NPR बनाया जाएगा, उसका उपयोग NRC के लिए किया जाएगा। इस मुद्दे पर विपक्षी पार्टियाँ अपनी नजरें बनाई हुई है। जनगणना के बारे में ऐसे कई सारे मुद्दे संदिग्ध हैं। कईयों को लगता है कि यह संदेह सरकार जानबूझकर मिटा नहीं रही, क्योंकि NRC, NPR के विरुद्ध बड़े संख्याओं में विरोध है और कोविड के पहले सरकार के विरुद्ध इस पर बहुत बड़ा बवाल भी हुआ था। इसका एक मुख्य कारण CAA था। दिसंबर 2019 में मोदी सरकार ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट CAA नाम का कानून बनाया। इसके तहत दिसंबर 2014 से पहले जो हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई लोग अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से भारत में आए हुए हैं, उनके लिए भारतीय नागरिकता का मार्ग आसान किया गया है। इसमें मुस्लिमों का समावेश नहीं है। सरकार के अनुसार ये इसलिए किया गया है क्योंकि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में जिन अल्पसंख्यकों का धार्मिक उत्पीड़न हुआ है, उन्हें भारत में शरण मिले। लेकिन कईयों का यह मानना है कि यह सरासर धर्म के आधार पर किया गया भेदभाव है, जो भारतीय सेक्युलर विचार के विरुद्ध है। जनवरी 2023 में रिलीज की गई BBC documentary India the Modi question में यह दिखाया गया है कि NRC में समावेश करने के लिए जिन कागजों की आवश्यकता होती है वे कई लोगों के पास नहीं है। इसमें अन्य देशों से आए हुए हिंदू, मुस्लिम और कई अन्य धर्मों के भी लोग हैं। डॉक्यूमेंट्री के अनुसार सिर्फ मुस्लिमों को छोड़कर अन्य धर्मों के लोग NRC में शामिल हो सके, इसीलिए CAA का एक बैकडोर जैसा प्रावधान किया गया है। कईयों का मानना है कि अगर जनगणना शुरू करनी है तो ये सारे विषय फिर से उभर कर आएँगे, फिर से जमकर विरोध होगा और सरकार को कठिनाई होगी, इसी का सरकार को डर है। इसीलिए जनता का ध्यान इस विषय पर कम से कम जाए, ऐसा प्रयास सरकार का रहा है। मतलब NPR, NRC, CAA की राजनीति में जनगणना अटक गई है। जनगणना के बारे में एक और राजनीतिक मुद्दा जाति निहाय जनगणना के ऊपर है। 1950 के दशक से जो भी जनगणनाएँ हुई हैं, उनमें केवल एस सी यानी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों में जो लोग आते हैं, केवल उनका ही जाति न्याय डेटा लिया गया है। 2011 में जनगणना के अलावा एक अलग सर्वेक्षण तत्कालीन भारत सरकार ने करवाया था। उसका नाम था socio economic and caste census 2011 SECC 2011। इसमें गरीबी रेखा से नीचे जो लोग हैं उनका सर्वेक्षण किया गया था और उसमें अन्य जानकारी के साथ जाति का भी डेटा लिया गया था। यानी आम जनगणना में केवल एस सी का डेटा लिया जाता है, लेकिन एस ई सी सी 11 में सभी जातियों का डेटा लिया गया। इसमें ओबीसी यानी अदर बैकवर्ड क्लासेस भी शामिल थी।
इसी धरती पर कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने 2021 की जनगणना में भी ओबीसी का समावेश करने की मांग की है। जाति निहाय जनगणना के पक्ष में जो है, उनके अनुसार जाति नष्ट करने के लिए आज की तारीख में जातियों की आर्थिक और सामाजिक परिस्थिति क्या है, इसका डेटा उपलब्ध होना आवश्यक है। सरकार के मतानुसार एस सी इलेवन में बहुत सारी गलतियाँ हो गई हैं। उदाहरण के तौर पर महाराष्ट्र में एस सी एस टी और ओबीसी मिलाकर सरकारी आंकड़ों के अनुसार चार सौ चौरानबे जातियाँ हैं, लेकिन एस सी सी ट्वेंटी इलेवन में यह आंकड़ा चार लाख अट्ठाईस हजार से भी ज्यादा रिकॉर्ड किया गया है। इसकी वजह अलग-अलग लोग अपनी जाति के नाम अलग-अलग तरीके से लिखते हैं। कोई जाति का नाम लिखता है, कोई कुल का नाम लिखता है, कोई गोत्र का नाम लिखता है, कोई वही जाति का नाम अलग तरीके से लिखता है। सरकार के अनुसार इसकी वजह से जनगणना का संपूर्ण उद्देश्य ही नष्ट हो जाता है। और तो और जनगणना की तैयारी तीन चार साल पहले से शुरू होती है। अभी इसमें इतना बड़ा बदल करवाना सरकार के लिए मुमकिन नहीं है, ऐसा सरकार की ओर से कहा गया है। विपक्षी दलों का कहना है कि Hindu vote bank Bharatiya Janata party के लिए जाति निहाय जनगणना करने से बिखर जाएगी, इसका सरकार को डर है। 2023 में और 2024 के शुरू में कई सारे राज्यों के चुनाव होने हैं। चुनावी प्रक्रिया में कई सरकारी कर्मचारी व्यस्त हो जाएँगे, तो जनगणना टालने के लिए एक और बहाना सरकार को मिलने वाला है। उसके बाद 2024 के राष्ट्रीय चुनाव आने हैं। कुछ लोगों का मानना है कि 2024 के चुनाव होने तक सरकार जनगणना नहीं कराएगी। जनगणना में सिर्फ लोगों की गणना नहीं होती, तो बहुत सारा डेटा इस प्रकल्प से निकल के आता है। जैसे कि कितने लोगों की क्या आयु है, कितने पुरुष हैं, कितनी स्त्रियाँ हैं, कितने लोग विवाहित हैं, अविवाहित हैं, उनकी शैक्षणिक परिस्थिति क्या है, कौन-कौन सी भाषाएँ कितने लोग बोलते हैं, कितने लोग कौन-कौन से प्रकार के घरों में रहते हैं, उन्हें कौन-कौन सी सुविधाएँ उपलब्ध है, नौकरियाँ कितनी है, कितने बेरोजगार हैं, कितने लोगों का क्या-क्या उत्पन्न है। इसी के साथ स्थलांतर का डेटा भी इससे निकल के आता है। जैसे पिछले जनगणना के तुलना में कितने लोगों ने कहां से कहां स्थलांतर किया है, कितने लोग भारत में रहते हैं, कितने लोग भारत से चले गए हैं, कितने लोग भारत में आए हैं, भारत में विभिन्न राज्यों के अंदर कितने लोगों ने स्थलांतर किया है। धार्मिक डेटा इससे मिलता है, कितने लोग कौन से धर्म को मानते हैं। स्वास्थ्य का डेटा इससे मिलता है, कितने लोगों को बीमारियाँ हैं, कितने लोगों को लाइफस्टाइल की बीमारियाँ हैं, जैसे डायबिटीज, ब्लड प्रेशर वगैरह है। खेती का डेटा इससे मिलता है, कितने लोग खेती करते हैं, किसानों के पास कितनी जमीन है, उनको क्या सुविधाएँ उपलब्ध हैं, उनका क्या उत्पन्न है। ऐसा कई सारा डेटा इससे मिलता है। इस डेटा के ऊपर सरकार योजनाएँ बनाती है, बनाना अपेक्षित है। अगर ये डेटा ही उपलब्ध नहीं होगा तो तमाम सरकारी योजनाओं की दिशा ही भटक सकती है।
फरवरी 2023 के अर्थ संकल्प को अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण ने अमृतकाल का बजट कहा है। आज की युवा पीढ़ी को सरकार अमृत पीढ़ी कहती है, लेकिन जनगणना ना होने से यह अमृतकाल का बजट 2011 के डेटा पर आधारित है। अमृत पीढ़ी क्या स्थिति में है, इस पीढ़ी के कितने युवा क्या करते हैं, कितनों को रोजगार है, कितनों का शैक्षणिक स्तर क्या है, इसका अमृत डेटा जनगणना और उसकी राजनीतिक विवादों में अटक गया है। मुख्य धारा की मीडिया भी इस मुद्दे पर अटकलें लगा रही है। स्टेट्समैन में छपा 20 मार्च का एक लेख है जिसमें सरकार के इस ढीले रवैये पर सवाल उठाए गए हैं। पूर्व आईएएस अफसर उदयन हजारिका लिखते हैं कि शायद धार्मिक अल्पसंख्यकों की बढ़ती आबादी सामने आने से सरकार को कठिनाई हो सकती है, या फिर कोरोना काल में वास्तव में कितने लोगों का मृत्यु हुआ था, इसका डेटा छिपाने के लिए सरकार जनगणना में देरी कर रही होगी। ये चैनल प्रजनन विरोध के विषय पर टिप्पणी करता है। भारत जैसे बलाढ्य राष्ट्र की जनगणना बड़ा जटिल विषय है। हम इसे, इस विषय के तज्ञ नहीं हैं, तो कुछ तथ्य बताने में हमसे गलती हो सकती है, लेकिन इतना तो साफ है कि भारत जिस समय दुनिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला देश बन रहा है, ठीक उसी समय भारत की जनगणना की 130 साल पुरानी परंपरा टूट गई है। सबसे बड़ा विरोधाभास तो यही है।